कि नमिश्कार एक बर फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्तित हूं बेहद महात्वपूंग टॉपिक के साथ आज हम बात करने वाले हैं क्या यह जो नेशनल वोट्स दिये जाते हैं आपका भारत रतने जैसे सम्मानिक पुरसकार हो गया जो देश का सरवोच सम्मान है क्या इ वापस ले सकती है यदि आप सभी को पता हो तो हाल ही में एक कोरियोग्राफर थे जिनको नेशनल अवार्ड दिया गया था उनसे वो नेशनल अवार्ड वापस ले लिया गया क्योंकि उनके ऊपर एक नाबालिक असिस्टेंट के रेप कारोप लगा था इसके बाद सरकार उनसे उनका नैशनल अवार्ड चीन लिया इसके बाद ही मुद्दा उठा कि क्या सरकार के पास यह पावर है कि वह जितने भी नैशनल अवार्ड और भारत ने देती है वह वापस भी ले सकते हैं तो इसी पर आज हम डीटेल अनलेसिस करेंगे हम बात करेंगे भारत नत्र पुरुषकार की हम बात करेंगे कि नियमों के तहती वापस लिये जा सकते हैं हम बात करेंगे आखिर यह जो नैशनल अवार्ड था यह किस लिए और किसको दिया गया था वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा बहुत ही महात्वपून चीज़े जो है वोसमें मैं कवर कर जा रहा है आपको सभी कोर्स पर जो भी बच्चे जोईन करना चाहते हैं इन कोर्स में जल से जल जोईन कर सकते हैं ओफर आपका 5-10 अक्टूबर तक ही वालिड रहने वाला है अधिक जानकारी के लिए आप हमारे नंबर 955-14124 पर काउंटेक कर सकते हैं चलिए आज आते ह अपनी न्यूज देख लेते है न्यूज क्या है कोरियोग्राफर से वापस लिया आगया नैशनल अवौर्ड देखेंए ये कोई छोटा मोट अवौर्ड तो नहीं है ये नैशनल अवौर्ड है और जब यह किसी से वापस लिया जाता है तो उसकी करेयर के लिए बहुत वगेरा थे तो इसमें choreographer जानी मास्टर इनका नाम है जानी मास्टर ठीक है इनको ये अवार्ड दिया गया था इनकी choreography के लिए आपने वो गाना सुना होगा काटी रात में उसकी जो choreography है वो इन्हों नहीं करी थी इसके लिए इनको क्या है नेशनल अवार्ड से समानित किया गया लेकिन जैसे ही इन पर आरोप लगे कि इन्हों ने अपनी एक नाबालिक असिस्टेंट का रेप किया है तो ministry of information and broadcasting ने इनसे ये national award वापस ले लिया अब आ गया जाते हैं भाई ये तो ये चीज़े रही मामला क्या था मामला मैंने आपको बता दिया कि जिसकी वज़ेस अवार्ड जॉनी master के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं जॉनी master को केंद सरकार की ओर से national award साल 2022 में release हुई तिरू चित्रम बालम गाने में मेघम करू कथा का डांस इन्होंने choreograph किया था और इसके बाद उन्होंने शतीष कृष्णन के साथ choreograph करी थी काटी रात में तो आई नहीं ठीक है तो इन दोनों के लिए ही इनको यह national award दिया था कि इन्होंने बहुत अच्छा काम किया था नाम इनका याद रख लीजेगा जॉनी master इनका नाम है क्योंकि अभी चर्चा में आ चुके हैं तो शायद आप से पुछा जा सकी क्योंकि national award विनर भी रह चुके और यह ऐसे हैं जिनसे वापस लिया गया पहले ऐसे इंसान है जिनसे इनका national award वापस लिया गया गया चलो आ गया जाते हैं और भारत रत न पुरसकार भारत का सर्वोच नागरिक सम्मान होता है ठीक हैं आगे बात करते हैं दो जनवरी 1954 को अस्थापितिया पुरसकार असाधारन स सरवोचस्तर के पुरधर्शन के समान में पुरदान किया जाता है अब किन खेतरों में दिया जाता है आपका यह तो जिनों ने भी कळा साहित्य विज्ञान सार्जनिक सेवा जैसे विबिन ने चेत्रों में रास्ट के लिए आसाधारन योगदान दिये हैं उनको ये पुरुसकार दिया जाता था लेकिन 2011 में इसमें एक श्रिणी और एड कर दी गई कैसे क्योंकि अभी तक तो सिर्फ कला साहित विज्ञान और सारजनिक सेवा के लिए दिया जाता था कि सराहनी है तो उसको ये अवर्ड दिया जाएगा भले वो किसी भी छेत्र से हो ठीक है तो यहाँ पर इसके छेत्र का वस्तार 2011 में किया गया था ये याद रखना आगे आ जाते हैं पुरुसकार के लिए जो सफारिश होती है वो प्रधान मंत्री भेशता है किसको रास्ट्र दिया जाना है ऐसे अगर सीमा की बात करें कि अधिक्तम कितने लोगों को दिया जाता है तो सर्फ तीन लोगों को ही एक बार में भारत रत्न पुरुसकार दिया जाता है लेकिन इस बार एक साथ पाच लोगों के भारत रत्न पुरुसकार की घोशना की अब यह पाच लोग तो यह तोटल पाच लोग है जिनको सरकार ने अब भारत अतने देनी की घोशना कर दी है आगे आ जाते हैं भारत के संबंद में दिशा निर्देशों के नुसार एक वर्ष में अधिक्तम सर्फ तीन वेक्तियों को ही भारत अतने दिया जा सकता है और यह वाला जो पॉइंट पूछ सकते हैं अधिक्तम इतने बार दिया जाता है अधिक्तम पाच बार जा सब्सक्राइब तो आपको इस स्टेटमेंट सी याद रखते हैं इस नियम को पहली बार कप तोड़ा गया था तो पहली बार यह नियम टूटा और उस टाइम चार लोगों को एक साथ यह पुर दोलोई और रवी शंकर तो इन चार लोग को दिया गया था 1999 में एक साथ चीक है इसके बाद 2024 में पुना ये वाला जो नियम है वो तोड़ दिया गया और इसमें इस बार पाच लोगों को ये पुरस्कार दिये गया वरना जो नियम कहता है वो ये कहता है कि सर्फ तीन लोगो जो सरकार खुद पहले फॉलो करती है देन वो किसी से उसका ऊउड छीन सकती है जैसे कि देखें नैशनल अवाड की तरह भारत रटन वाड भी सरकार वापस ले सकती है जिस वेक्ति को भारत रटन दिया गया हो अगर आवड देने के बाद उसके खिलाफ कोई अपराधिक गत तो पहले वो खुद जाच करेगी उसके पास अधिकार है जाच करने का अगर जाच में आरोप सत्य साबित हो जाते हैं तो सरकार क्या करेगी पुरुसकार वापस लेने की प्रक्रिया शुरू कर देती है प्रक्रिया क्या है देखे प्रक्रिया यह है कि अगर सरकार किसी से भा अगर वो सूचना डालेंगे सबसे पहले इसके बाद जिसमें पुरुसकार की वापसी के कारण इस पस्ट रूप से बताएगे और वो कारण बताएगी या गवर्मेंट कारण बताएगी बहाई किन किन कारणों से मैं इनसे पुरुसकार वापस ले रहा हूं क्योंकि यह फॉलो करती है कि उसके ऊपर कोई भी ऐसा आरोप ना लगाया जाए ठीक है क्योंकि वह भारत रत्न सम्मान है आगे आ जाते हैं इसलिए ऐसा करने से पहले सरकार हर तरह से पहले जासुनिक्षित कर लेती है जब वो देख लेती है यह व्यक्ति दोसी है तब वो उससे उसक सानी थी आर्टिकल एटीन वन के तहट कोई भी वैक्ति जिसको भारत रत्न ने दिया गया है वह यह मैंशिन नहीं कर सकता है कि भारत रत्न विजेता अपने नाम के आगे ऐसा लगा कर कि क्या बॉलिश कर लेते हैं सारे टाइटल तो वहां पर यह कि हम पुरसकार दे सकते ह नहीं है यह कि उपाधी के तरह नहीं आप लिख सकते हो अपने नाम के आगे कि भारत रत्न विजेता लिप इस तरह बहुत सारे लोग सारे तो अभी तक तो ऐसी नौबत नहीं आई है कि किसी से वापस लिया गया हो, नेशनल अवार्ड वापस लिया गया है, जो अभी हमने देखा और ये भी बहुत बड़ी बात हो जाती है, कि किसी से उसका नेशनल अवार्ड वापस ले लिया गया है, तो ये थी आज की न्यूस, I hope आपको समझ में आए होगी तो मिलते हैं नेक्स क्लास में तब तक के लिए धन्यवाद लाइच चान सस्क्राइब करना बिलकुल भी न भूले and thank you so much